नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। डाक विभाग में नौकरी करने के इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खबर है। दरअसल डाक विभाग द्वारा India Post Office भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। यह, यह भर्ती mail guard, MTS, postal assistant, sorting assistant और Postman के पदों पर होंगी। ये भर्तियां कुल अठारह सौ निन्यानवे पदों पर की जानी है। आवेदन करने की प्रक्रिया 10 नवंबर से ही शुरू है और इसकी अंतिम तारीख 9 दिसंबर निर्धारित की गई है। इच्छुक अभ्यर्थी इसके आधिकारिक website D O P sports recruitment dot C E P T dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। यदि इसके आवेदन शुल्क की बात करें तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए सौ रुपये आवेदन शुल्क निर्धारित किए गए हैं। हालांकि अन्य आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों से किसी प्रकार के आवेदन शुल्क नहीं लिए जाएंगे। आवेदन प्रक्रिया ऑनलाइन माध्यम से पूरी की जा सकेगी। चलिए अब हम इस पद के लिए उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता की बात करते हैं। डाक विभाग में जिन पदों के बारे में हमने बात की उसमें पदानुसार अलग-अलग योग्यताएं निर्धारित की गई हैं। यदि मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी MTS के पदों की बात करें तो इसमें दसवीं पास होने के साथ ही स्पोर्ट्स में भी योग्यता होना अनिवार्य है। यदि हम Postman Mail Guard की बात करें तो इसमें दसवीं और बारहवीं पास होना जरूरी है। साथ ही दोपहिया वाहन की ड्राइविंग लाइसेंस और कंप्यूटर की जानकारी भी होनी चाहिए। वहीं यदि हम बात करें डाक सहायक या Sorting Assistant के पदों की तो इन पदों के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही कंप्यूटर की जानकारी भी होनी जरूरी है। यदि इन पदों पर मिलने वाले वेतन की बात करें तो Postal Assistant और Sorting Assistant को पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हजार एक सौ रुपये, Postman और Mail Guard को इक्कीस हजार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हजार सौ रुपये और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी MTS को अठारह हजार रुपये से लेकर छप्पन हजार नौ सौ रुपये दिए जाएंगे। India Post Office में इन पदों की भर्ती के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 27 वर्ष के बीच होनी चाहिए। आरक्षित वर्गों को इसमें भी छूट दिए जाएंगे। उम्मीदवारों का चयन उनके मेरिट लिस्ट के आधार पर होगा। इनमें किसी प्रकार की परीक्षा नहीं होनी है। शॉर्ट लिस्ट हुए जिन उम्मीदवारों को मेरिट लिस्ट में जगह मिलेंगे उनकी तैनाती रिक्त पदों पर की जाएंगी। आइए अब हम आखिरी में जानते हैं आवेदन प्रक्रिया के बारे में। इसके लिए सबसे पहले हम इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाएंगे। आधिकारिक वेबसाइट की चर्चा हमने ऊपर भी की थी और इसे हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल रखा है। आप यहां से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। यहां जाने के बाद अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करें। यहाँ आवेदन फॉर्म में पूछी गई सभी जानकारी को ध्यानपूर्वक भरें और मांगे गए सभी जरूरी दस्तावेजों को अपलोड कर दें। इसके बाद आवेदन शुल्क का भुगतान करें। फिर फाइनल सबमिट बटन पर क्लिक कर दें। अंत में आवेदन किए गए फॉर्म का प्रिंट आउट निकालना ना भूलें, क्योंकि हो सकता है इसकी आवश्यकता आपको भविष्य में पड़े। फॉर्म भरने से पहले अधिसूचना को पढ़ना ना भूलें। साथ ही अधिसूचना लिंक भी हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उम्मीद करते हैं जॉब से जुड़ी यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।